Welcome friends, TOPPERS CLUB IAS ACADEMY में आपका स्वागत है। दोस्तों, लास्ट टाइम मैंने आपको शिक्षा मनोविज्ञान से जो सबसे इम्पोर्टेंट जो पहला उसका स्कूल है उसके बारे में आपको डिटेल से बताया था। आज हम उसी कड़ी में जो हमारा दूसरा शिक्षा मनोविज्ञान से संबंधित स्कूल या संप्रदाय है उसके बारे में विस्तार से बताऊँगा और देखूँगा कि उस स्कूल के क्या उद्देश्य थे, किन उद्देश्यों को लेकर उन्होंने अपने एक स्कूल की स्थापना की थी। तो हम देखते हैं कि शिक्षा मनोविज्ञान का जो दूसरा स्कूल है उसका नाम है प्रकार्यवाद। जैसे कि आप जानते हैं कि संरचनावाद के जो विलियम जोन्स एक विलियम जोन्स थे तो उन्होंने क्या किया था, प्रकार्यवाद की जो कॉन्सेप्ट था उसको नकार दिया था और उसके बाद में उन्होंने एक नया जन्म, संरचनावाद की जो परिभाषा थी या संरचनावाद का जो कॉन्सेप्ट था उसको उन्होंने नकार दिया था और उसके स्थान पर उन्होंने नया एक जन्म दिया था प्रकार्यवाद। ठीक है, तो आज हम उसी के बारे में बात करेंगे। तो देखते हैं कि इसकी स्थापना जो इसके मेन मेन जो पॉइंट्स होते हैं वो आपको मैं इसमें जो स्टडी के बारे में डिटेल से बता दूँगा और उन्हीं पॉइंट्स पे ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जो कि जो थ्योरिकल पोर्शन होता है वो आपके समझने के लिए इंपॉर्टेंट होता है। तो प्रकार्यवाद की स्थापना कब की गई है? 1842 लगा के 1910, ठीक है, 1842 से लेके अठारह सौ उन्नीस सौ दस के बीच में की गई है। ठीक है, ये कहाँ की गई है? अमेरिका में की गई है। संरचनावाद की प्रक्रिया हुई है, ठीक है, प्रतिक्रिया में का मतलब किसकी प्रतिक्रिया में की गई है? तो जो हमने पहला स्कूल बताया था संरचनावाद की प्रतिक्रिया में प्रकार्यवाद की स्थापना की गई है। कब की गई है? अठारह सौ बयालीस से 1910 के बीच में की गई है, आ, की गई है और अमेरिका में की गई थी। ठीक है, तो इस प्रकार से हम जानते हैं कि अगर क्वेश्चन आता है प्रकार्यवाद की स्थापना कहाँ की गई थी, तो अमेरिका में की गई थी। किसकी प्रक्रिया में? तो संरचनावाद की प्रक्रिया के अंतर्गत की गई थी। और कब की गई थी? 1842 में, या इसको अठारह सौ तैंतालीस, जो इसमें कुछ किताबों में अठारह सौ तैंतालीस दिया हुआ है, एक डेट दी हुई दी गई है, तो आप हमेशा याद रखिए 1842 आता है तो आप बयालीस को भी टिक कर सकते हैं, तैंतालीस आता है तो आप तैंतालीस को भी कर सकते हैं। तो इसको देखते हैं कि यह किस विचारधारा से प्रभावित है। तो इसमें कहा गया है इस विचारधारा पर डार्विनवाद विकासवादी जो सिद्धांत है, जो डार्विन का विकासवादी सिद्धांत था, उसका प्रभाव पड़ा और उस प्रभाव से इस स्कूल की स्थापना हुई। इसके बाद देखते हैं प्रकार्यवाद को वास्तविक स्वरूप, प्रकार्यवाद को वास्तविक जो स्वरूप है किसने देने का काम किया है, उसमें जॉन डीवी और रोनाल्ड एंजल्स ने दिया है। ठीक है, प्रकार्यवाद को वास्तविक जो फंक्शनिंग बॉडी है जिसको हम कह सकते हैं, एक होता है कि कोई भी व्यक्ति किसी भी आ, किसी भी सिद्धांत का नाम दे देता है, लेकिन उसमें जब क्रियान्वयन और जो उसका रिजल्टिंग की बात आती है तो जो उसमें एक्सपेरिमेंट करता है उसी का नाम इंपॉर्टेंट रहता है। तो इसमें है जॉन डीबी और रोनाल्ड जेम्स ने इसको वास्तविक काम किया है। इसके बाद में देखते हैं इसकी इसकी दार्शनिक पृष्ठभूमि प्रयोजनवाद मतलब प्रैग्मेटिज्म जो होता है इस पर निर्धारित है। इसकी जो दार्शनिक पृष्ठभूमि है वो प्रैग्मेटिज्म के अनुसार है, ठीक है। इसमें क्या क्या गया, इसमें कहा गया है कि इसमें बाद का आधार मतलब बाद मतलब जो बाद इसमें दिया प्रकार बाद, बाद का इसमें मतलब निकाला गया है कि बाद का मतलब होता है का आधार है क्यों और कैसे। अगर ये सिद्धांत या प्रकार्यवाद ये सिद्धांत है तो इसको क्यों है और कैसे है, मतलब आपको उसकी फाइंडिंग्स को भी बताना है। अगर आपने कोई भी सिद्धांत लिया है तो आपको कोई सिद्धांत लिया है तो कैसे लिया है और उसको जस्टिफाई करना है। सीधी सीधी बात इसमें कहा गया है कि इसको अगर प्रैग्मेटिज्म से हमने लिया गया है तो इसको आप जस्टिफाई करिए कि प्रकार्यवाद में प्रैग्मेटिज्म का भी योगदान है, ठीक है। इसके बाद में देखते हैं कि अब बात करते हैं कि जो प्रकार्यवाद था या एक स्कूल कहे प्रकार्यवाद स्कूल है, इसके प्रचार प्रसार के लिए बहुत सारे अलग-अलग शहरों में कुछ अलग-अलग सिटीज़ में कुछ स्कूलों की स्थापना की गई, जिसको हम बोलते हैं, जिसको हम छोटे-छोटे समूह के अंतर्गत उसको डिवाइड किया गया और इस पर काम करने के लिए बोला गया। तो सबसे पहले हम देखते हैं इस, इसके प्रचार प्रसार के लिए विभिन्न संप्रदायों की स्थापना हुई, ठीक है। मतलब इसके प्रचार प्रसार के लिए कि प्रकार्यवाद की फंक्शनिंग जो, जो प्रोसेस है उसको हम स्प्रेड करेंगे, लोगों तक ले जाएंगे कि नहीं शिक्षा मनोविज्ञान की जो वास्तविक पृष्ठभूमि है वो प्रकार्यवाद से कहीं न कहीं प्रभावित है। तो उसके देखते हैं कि इसमें क्या सबसे पहला जो स्कूल था वो शिकागो संप्रदाय स्टेब्लिश किया गया है। शिकागो संप्रदाय स्टेब्लिश किया है। ये शिकागो शहर में क्या गया है, शिकागो जानते हैं आप कहाँ पे है, अमेरिका में। इसमें जॉन डीबी, रोनाल्ड एंजिस और हर्बोकर के नाम विशेष उल्लेखनीय है। मतलब शिकागो अगर स्कूल पूछा जाता है शिकागो संप्रदाय से संबंधित कौन कौन वैज्ञानिक है तो आप बता, को बताना है जॉन डीबी है, रोनाल्ड एंजिल है और हर्बोकर के नाम विशेष उल्लेखनीय है। इसमें क्या गया है, इसमें जॉन डीबी ने मन और उसकी उपयोगिता पर विशेष बल दिया है। मतलब जॉन डीबी ने क्या बोला है कि व्यक्ति क्या होगा जो मन और उसकी उपयोगिता पर ज़्यादा फोकस करने की कोशिश की और बताया कि क्या है कि शिकागो संप्रदाय में जो मन है, व्यक्ति का मन और उसकी उपयोगिता दोनों ही इंपॉर्टेंट है शिक्षा मनोविज्ञान के लिए, ठीक है। इनका लेख जो इनका एक लेख है कि जॉन डीबी का, इन्होंने अपना एक लेख लिखा रिफ्लेक्स और कॉन्सेप्ट, ठीक है। तो इन्होंने अपने अपने लेख में कहा गया है रिफ्लेक्स, इनका लेख रिफ्लेक्स और कॉन्सेप्ट इस बात पे बल देता है कि मानसिक कार्यों में निरंतरता होती है, ठीक है। तो इन्होंने बोला, इन्होंने कहा कि व्यक्ति जो भी लर्निंग करता है वो लर्निंग क्या होता है, प्रोग्रेसिव मोड में होता है, कभी ना खत्म होती है। व्यक्ति का मस्तिष्क हमेशा चलता रहता है। ये ये बात वास्तविक टाइम में भी सर्वविदित है कि व्यक्ति का मन जो होता है, अगर व्यक्ति सोता है तब भी वो कहीं ना कहीं अपने आप को खो जाता है, कहीं ना कहीं उसका मन कहीं ना कहीं चला जाता है, जिसको हम देसी लैंग्वेज में बोलते हैं कि वो सपने में खो जाता है। तो व्यक्ति का मन जो होता है वो हमेशा क्रियाशील रहता है। तो ये बात जॉन डीवी ने अपने प्रकार्यवाद के सिद्धांत में कही थी। इसके बाद में हम देखते हैं, ठीक है, इसमें और क्या बताया गया। इसके साथ यह भी बताया गया कि उद्दीपन और अनुक्रिया एक ही वस्तु है, ठीक है। उद्दीपन अनुक्रिया, उद्दीपन का मतलब स्टिमुलस कोई भी चीज़ मस्तिष्क में एकदम से आ जाना, और अनुक्रिया या जो हम कोई कार्य करते हैं तो इसमें क्या गया कि उद्दीपन और अनुक्रिया एक ही चीज़ है, व्यक्ति के दोनों मस्तिष्क के गुण हैं जो अपने आप में प्रोग्रेसिव मोड में हमेशा कार्य करते रहते हैं। कुछ वैज्ञानिकों ने इसको अलग अलग बताया है कि पहले व्यक्ति के मन में विचार आते हैं, विचार को ही उद्दीपन मान लिया है, देन उसके बाद में वो अनुक्रिया करता है। लेकिन इसमें कहा गया कि उद्दीपन और अनुक्रिया क्या है, दोनों वो एक है, ठीक है। इसके बाद में हम देखते हैं जेम्स, जो दूसरे मनोवैज्ञानिक है जेम्स रोलैंड एंजल, इन्होंने क्या होता है, इनके अनुसार है कि संरचनावाद का संबंध जहां तत्व और वस्तु से है वहां प्रकार्यवाद का संबंध प्रक्रिया से है। इन्होंने बताया कि संरचनावाद जो पहला स्कूल था उसका संबंध था तत्व और वस्तु से था, वहीं प्रकार्यवाद का संबंध प्रक्रिया से है, मतलब एक्शन से है, और जो हम एक्टिविटी करते हैं, जो व्यक्ति एक्टिविटी करता है वो उसके उसको प्रकार्यवाद की संज्ञा हम देते हैं। तथा मानसिक प्रक्रियाओं का स्वरूप क्या है, इसमें ये बात कही गई है, ठीक है। इसमें कहा गया मानसिक प्रक्रियाओं का स्वरूप क्या होना चाहिए, इसको इसके अंतर्गत प्रकार्यवाद के अंतर्गत लाया गया है, ठीक है। इसके बाद में हम देखते हैं एक साइंटिस्ट है हार्वोकर ने मानव विज्ञान को मानसिक क्रियाओं का विज्ञान बताया है, या क्यों और कैसे है, इस पे भी इन्होंने अपनी बात करने की कोशिश की है कि मनोविज्ञान क्या है, वो मानसिक क्रियाओं का विज्ञान है और इसके अंतर्गत हम बहुत सारी जो व्यक्ति के तत्व होते हैं उनका समायोजन करके हम इसके स्टडी करते हैं, इसलिए यह मनोविज्ञान के अंतर्गत आता है। अब हम इसके बाद में देखते हैं कोलंबिया संप्रदाय। कोलंबिया संप्रदाय मतलब प्रकार्यवाद की जो आइडियोलॉजी थी उसको फैलाने के लिए इन्होंने बहुत सारे छोटे-छोटे संप्रदायों की स्थापना की। उसी में आता है कोलंबिया संप्रदाय। तो इस संप्रदाय के प्रवर्तक कोलंबिया विश्वविद्यालय के जेम्स कैटल, एडवर्ड थॉर्नडाइक और रॉबर्ट वुडवर्थ थे। मतलब यह क्वेश्चन पूछा जा पूछा जा सकता है कि कोलंबिया संप्रदाय के प्रवर्तक कौन-कौन से थे, तो आपको बताना जेम्स कैटल, एडवर्ड थॉर्नडाइक और रॉबर्ट वुडवर्थ थे, ठीक है। तो इसमें इन्होंने किस चीज़ को ज़्यादा फोकस करने की कोशिश की, तो इसमें कैटल ने, जो कैटल साइंटिस्ट थे उन्होंने क्या है सहचर्य को ज़्यादा फोकस करने की कहा कि कैटल ने सहचर्य, प्रत्यक्ष ज्ञान और मनोभौतिकी पर कार्य किया है। मतलब तीन जो वुड जो कोलंबिया संप्रदाय है उसमें क्या है, जो तीन राइटर हैं जेम्स कैटल, थॉर्नडाइक और रॉबर्ट वुडवर्थ, इन तीनों ने तीनों लोगों ने अलग अलग तरीके से व्यक्ति के एक एक भाग को डिफाइन करने की कोशिश की है। तो कैटल ने किस को भाग को बताया है? साहचर्य, प्रत्यक्ष ज्ञान और मनोभौतिकी पर कार्य किया है। इसके बाद में आते हैं थॉर्नडाइक। थॉर्नडाइक ने मनोविज्ञान के बुद्धि मापन और अधिगम प्रक्रिया पर बल दिया है। इसके बाद हम थॉर्नडाइक की बुद्धि का सिद्धांत भी पढ़ते हैं। इसके बाद में वुडवर्थ आते हैं। वुडवर्थ ने समकालीन मनोवैज्ञानिक संप्रदाय पुस्तक लिखकर ख्याति प्राप्त की है। मतलब समकालीन मनोवैज्ञानिक संप्रदाय लिखकर इन्होंने अपनी एक, एक पुस्तक लिखी, उसमें इन्होंने प्राप्त की है। तो क्वेश्चन इससे पूछ सकता है कि जो कोलंबिया संप्रदाय के कौन कौन से प्रवर्तक थे, कौन कौन से मनोवैज्ञानिक थे, तो आपको बताना जेम्स कैटल, एल्बर्ट थॉर्नडाइक और रॉबर्ट। इसमें न सहचर्य पे, सहचर और मनोभौतिकी पर कार्य किसने किया है, तो वो है कैटल ने किया है। इसके बाद में थॉर्नडाइक ने किस कॉन्सेप्ट को लेके अपनी बात कही है, तो उसमें उन्होंने बताया कि मनोविज्ञान, बुद्धिमापन और अधिगम प्रक्रिया पर इन्होंने बल दिया है। इसके बाद में वुडवर्थ ने क्या इसमें, क्या इसमें अपने कॉन्सेप्ट को डेवलप किया है, तो वुडवर्थ ने एक किताब लिख के अपने आप को मनोविज्ञान का एक मनोवैज्ञानिक स्टेब्लिशमेंट किया है। समकालीन मनोवैज्ञानिक संप्रदाय, इन्होंने एक किताब लिखी है। इस किताब को ही मनोविज्ञान की संज्ञा देने की कोशिश की है। चलिए अब हम नेक्स्ट देखते हैं। अब हम देखते हैं कि प्रकार्यवाद जो स्कूल पर डेवलप किया गया था उसको शिक्षा के क्षेत्र में क्या-क्या योगदान है। मतलब उस स्कूल के माध्यम से हम शिक्षा के नवीन आयामों के बारे में क्या बताया गया है, हम उन्हीं आयामों के बारे में बात बात करते हैं। तो इस, इसमें बताया गया है कि इसमें अधिगम प्रक्रिया, इसमें अधिगम प्रक्रिया में पर्यावरण और समायोजन पर बल दिया गया है। मतलब जो लर्निंग प्रोसेसिंग होता है उसके लिए इन्वायरमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है और समायोजन मतलब एक कॉन्क्लूसिव, कॉन्क्लूसिव जो स्टडी होती है उसके बारे में डिस्क्राइब किया गया है। इसके साथ साथ में इसे क्या गया, इसमें व्यक्तिक भिन्नता, अधिगम, बुद्धि और समायोजन, परीक्षण व मूल्यांकन आदि के अध्ययन हुए हैं। मतलब इस प्रकार बात के अंतर्गत हम देखते हैं कि व्यक्तिक भिन्नता, अधिगम, बुद्धि, समायोजन, परीक्षण व मूल्यांकन आदि पे अध्ययन, मतलब आदि पे प्रकार्यवाद ने अध्ययन का अपना केंद्र बिंदु बनाया है। ठीक है, इसके बाद में इसमें शिक्षा प्रक्रिया को महत्व देते हुए बाल मनोविज्ञान के विकास में योगदान किया है। मतलब इन्होंने क्या है कि जो लर्निंग होगी, जो शिक्षा प्रक्रिया होती है, शिक्षा प्रक्रिया में क्या है कि इन सारे जो आपको बताया व्यक्ति भिन्नता, अधिगम, बुद्धि, इन सबको जो परीक्षण करने के बाद बताया कि इसके द्वारा ही हम शिक्षा व्यवस्था को नए आयाम दे सकते हैं और नए आयामों के थ्रू इसको हम विकसित कर सकते हैं। ठीक है, इसके बाद देखते हैं विभिन्न आयु स्तर के बालकों की शिक्षा में उनकी आवश्यकताओं को समझने पर बल दिया गया है। इसमें क्या है, क्या आ गया इसके अंतर्गत क्या हुआ है कि जो बाल मनोविज्ञान या बालक के जो लर्निंग पॉइंट होता है उन पे क्या है स्टेप टू स्टेप सेगमेंट्स के द्वारा उसको डिवाइड किया गया है और हर सेगमेंट में किस प्रकार की शिक्षा हो इस पे इस पे फोकस किया गया है। ठीक है, इसके बाद में देखते हैं कि इसमें शिक्षा के सिद्धांत को जन्म दिया और व्यक्ति और समाज के संबंधित विषय को शामिल किया है। इसके अंतर्गत शिक्षा के सिद्धांत को जन्म दिया है, प्रकारवाद ने शिक्षा के सिद्धांत को जन्म दिया है और व्यक्ति और समाज से संबंधित विषय को भी शामिल किया गया है। इसमें मतलब कहा गया है कि जो व्यक्ति और समाज होता है वो एक दूसरे के पूरक हैं, एक के बिना दूसरे का अस्तित्व संभव नहीं है, इसलिए दोनों की स्टडी को हम केंद्र बिंदु मानकर चलना चाहिए। इसके बाद में इसमें कुछ पॉइंट्स बताए गए, उसमें कहा गया है कि जो दैहिक रीति होती है, ठीक है ठीक है, इसमें इसके प्रत्येक क्रिया के दैहिक आधार पर अध्ययन करने का प्रयास किया गया है। मतलब दैहिक रीति मतलब जो एक बायोलॉजिकल जो बॉडी होती है उसको केंद्र बिंदु मानकर हमको स्टडी करने के लिए बताया गया है, ठीक है। इसमें क्या कहा गया है कि विभिन्न अवस्थाओं में अध्ययन रीति, जो अध्ययन रीति होती है, जो दैहिक रीति हो गई, विभिन्न अवस्थाओं में अध्ययन रीति, मतलब तीन रीतियों के बारे में इन्होंने डिस्क्राइब किया है। उसमें कौन कौन सी हैं, उनमें ये तीन जो रीति हैं ये बताया गया है कि तीन स्टेप से द्वारा हम प्रकार्यवाद को जस्टिफाई कर सकते हैं। इसमें कौन सा बताया गया, विभिन्न अवस्थाओं में अध्ययन रीति में क्या प्राणी का निरीक्षण किया जाता है। मतलब जो एक ह्यूमन होगा, चाहे वो बालक हम लेते हैं, उसका निरीक्षण करना बहुत इंपॉर्टेंट है, तभी हम जान पाएंगे कि जो हमारी लर्निंग है वो कैसे प्रभावी हुई या नहीं हुई। इसके बाद में अंतर्दर्शन विधि, मतलब इसमें क्या हुआ, इसको भी अंतर्दर्शन विधि की संज्ञा दी गई है, क्योंकि अंतर्दर्शन विधि में क्या है, इसके अंतर इसमें भी मानसिक जो आंतरिक व्यक्ति की आंतरिक जो मानसिक क्रिया है उनके बारे में फोकस किया गया कि लर्निंग क्या है। लर्निंग व्यक्ति की आंतरिक क्रिया है जिसके द्वारा बच्चा सीखता है, वो हमारे बाह्य संज्ञानात्मक में नहीं दिखाई देती, वो हमारे आंतरिक जो व्यक्ति के ऑर्गन्स होते हैं उन्हीं को केंद्र बिंदु मानकर भी इसमें अब एक्सप्लोर किया गया है। चलिए दोस्तों, तो इस प्रकार से देखते हैं कि जो इसमें जो मेन क्वेश्चन होते हैं वो इस संप्रदाय में क्या बात मेन कही गई है, इसके प्रवर्तक कौन है, ये कब स्टेब्लिश किया गया है, इसी से बस तीन या चार क्वेश्चन मतलब पूछ सकते हैं और बनते ही हैं हमेशा। तो शिक्षा मनोविज्ञान के आज मैंने आपको दूसरा स्कूल्स के बारे में बता दिया और बताया कि कौन-कौन से क्वेश्चन इससे पूछे जा सकते हैं। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। आप इसको लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब जरूर करें और आपसे उम्मीद है कि आप आ, हमारे कोचिंग के जो नंबर है उस पर कांटेक्ट कर सकते हैं आगे की स्टडी के लिए, या कोई क्वेरीज हो तो आप हमेशा इस पर संपर्क कर सकते हैं।